नमस्कार, मैं हूं Praveen gautam. दोस्तों, PM modi ने आज हरियाणा में जो बोला है वो शमशान कब्रिस्तान वाले बयान से भी घटिया है। PM modi ने आज जो हरियाणा में बोला है वो कपड़ों से पहचाने जाते हैं वाले बयान से भी गिरा हुआ बयान है, जो दिखाता है कि शायद PM modi हरियाणा में हार सामने देखकर बौखला गए हैं। आज का PM modi का बयान इस बात को प्रमाणित करता है कि चुनाव जैसे जैसे मुश्किल होता चला जाता है, PM modi अपने असली रंग में आ जाते हैं, उनकी भाषा का स्तर उतना ही गिरता चला जाता है। आज हरियाणा में PM modi ने एक बार फिर इस बात को प्रमाणित किया है। PM modi ने आज तक जितने भी बयान दिए हैं, धर्म की राजनीति करते हुए जितने बयान दिए हैं, उनमें सबसे गिरा हुआ बयान आज का आप मान सकते हैं, क्योंकि आज PM modi ने Congress के वोट बैंक की देशभक्ति पर सवाल उठा दिए। आज PM modi के बयान ने सवाल उठा दिया कि देश में क्या वही देशभक्त माना जाएगा जो बीजेपी को वोट देगा। PM modi ने ऐसा क्या बयान दिया है, आगे आपको सुनाएंगे। पहले PM modi के विक्टिम कार्ड की कहानी सुनाते हैं। आज हरियाणा के सीएम नायब सिंह सैनी और खुद की जाति को लेकर ओबीसी का कार्ड खेलते हुए PM modi क्या कहते हैं, जरा सुनिए।
ये लोग दिन रात मुझे गालियां देते हैं। अब हमारे मुख्यमंत्री जी सैनी जी को भी गालियां देते हैं। हमारा और कोई गुनाह नहीं है, हमारा गुनाह यही है कि हम ओबीसी अति पिछड़ी मां की कोख से पैदा हुए हैं, इसलिए, इसलिए गालियां दे रहे हैं।
दोस्तों, सवाल ये उठता है कि नायब सिंह सैनी को आखिरकार गाली कब दी गई, किसने गाली दी नायब सिंह सैनी को? ओबीसी के नाम पर PM modi दावा करते हैं कि मैं और नायब सिंह सैनी ओबीसी मां की कोख से जन्मे हैं, इसलिए गाली दी जा रही है। PM modi ने जो कहा उसका प्रमाण आपको दिखाते हैं। क्या PM modi ओबीसी मां की कोख से जन्मे हैं? भले आज PM modi की जाति ओबीसी समाज में आती है, लेकिन क्या PM modi की मां ओबीसी पैदा हुई थी? PM modi 1950 में पैदा हुए। PM modi ने जब 2014 में सबसे पहले खुद के ओबीसी होने पर वोट मांगे थे, तब Congress नेताओं ने आरोप लगाया था कि PM modi ओबीसी नहीं है। अपनी जाति को वोट बैंक के लिए PM modi ने अपनी सरकार बनने के बाद ओबीसी में डाला। तब सरकार की सफाई सामने आई थी, गुजरात सरकार की सफाई सामने आई थी कि PM modi की घांची जाति के लोग उन्नीस सौ चौरानवे से ही ओबीसी में शामिल हैं। चलो मान लिया, गुजरात सरकार का पक्षी मान लिया कि उन्नीस सौ चौरानवे से PM modi ओबीसी हैं, फिर आखिरकार एक ओबीसी मां की कोख से PM modi पैदा कैसे हुए, जबकि PM modi का जन्म 1950 में हुआ था, तब उनकी जाति ओबीसी समाज में शामिल नहीं थी। तो PM modi की इस बात का भी कोई लॉजिक नहीं है कि मैं ओबीसी मां की कोख से जन्मा हूं इसीलिए मुझे गाली दी जाती है। और PM modi दूसरों के बारे में कैसी भाषा का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, इसके आगे PM modi हरियाणा के चुनाव में पाकिस्तान को ले आते हैं और क्या कहते हैं, जरा सुनिए।
सही में ये देश का दुर्भाग्य है, 370 की वापसी के मुद्दे पर Congress को कौन उसकी तारीफ कर रहा है? कांग्रेस को पाकिस्तान की सरकार ने भरपूर समर्थन दिया है। अब आप ही बताइए, जो एजेंडा पाकिस्तान को पसंद है वो कट्टर देशभक्त मेरे हरियाणा के लोगों को क्या कभी भी पसंद आ सकता है क्या?
तो PM modi कहते हैं कि देखिए पाकिस्तान वाले कांग्रेस को पसंद करते हैं, तो क्या आप, आप हरियाणा के देशभक्त लोग कांग्रेस को वोट देंगे क्या? कांग्रेस के सहयोगी दल कश्मीर में 370 खत्म करने की बात करते हैं, तो पाकिस्तान की जहां तक बात है, पीडीपी याद है मोदी जी, जिनके शपथ ग्रहण समारोह में आप भी गए थे, मुफ्ती मोहम्मद सईद के शपथ ग्रहण समारोह में आप तस्वीर देख सकते हैं, PM modi भी गए थे। वो पीडीपी जिस पर बीजेपी आरोप लगाती है कि देखिए पाकिस्तान परस्त पार्टी है, ये लोग कश्मीर के समाधान के लिए पाकिस्तान से बातचीत करने का, की बात करते हैं, उस पीडीपी के साथ बीजेपी ने कभी गठबंधन में सरकार भी बनाई थी। तो इस तरह की बातें करना देश के प्रधानमंत्री को शोभा नहीं देता और गजब का डबल स्टैंडर्ड है। अगर पाकिस्तान के लोग राहुल गांधी की तारीफ कर दें तो कहा जाता है कि देखिए पाकिस्तान का हाथ कांग्रेस के साथ। अगर PM modi की तारीफ कर दी जाती है तो कहा जाता है कि देखिए पाकिस्तान में भी modi का डंका बज रहा है। और पाकिस्तान से ऐसा क्या प्यार था मोदी जी आपको कि हवाई जहाज को एकदम मोड़ दिया, कोई ऑफिशियल विजिट नहीं, अचानक नवाज शरीफ का जन्मदिन मनाने आप पहुंच गए। वो क्या पाकिस्तान के साथ प्यार नहीं था? क्या उससे पहले या उस दौरान भी हमारे जवान कश्मीर में शहीद नहीं किए जाते थे पाकिस्तान की वजह से? तो तब आखिरकार आपने नवाज शरीफ के लिए प्यार क्यों जताया? अगर वो डिप्लोमेसी थी, अगर पाकिस्तान का कोई नेता राहुल गांधी की तारीफ करता है, आपकी तारीफ करता है, तो उसे लेकर आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं कि देखिए तो पाकिस्तान परस्त पार्टी है? दोस्तों इसके आगे PM modi यही नहीं रुकते। PM modi उन लोगों की देशभक्ति पर सवाल उठा देते हैं जो कांग्रेस को वोट देते हैं। PM modi ने कहा कि कांग्रेस का वोट बैंक तो पक्का है, लेकिन अपने लोग जो भारत से प्यार करते हैं उन्हें नहीं बंटना है। क्या कहते हैं PM modi, जरा सुनिए।
दरअसल कांग्रेस को लगता है कि भाजपा के समर्थकों ये सारे देशभक्ति से भरे हुए लोग हैं। ये देशभक्ति से भरे हुए लोगों का उनको भ्रमित करना, उनको तोड़ना, उसका कुछ रास्ता उनके दिमाग में चलता रहता है। कांग्रेस को ये लगता है कि उसका उप-, अपना वोट बैंक तो पक्का है। वो सोचती है कि बटेंगे, लड़ेंगे वो लोग जो भारत से प्रेम करते हैं। हमें कांग्रेस की सोच और साजिश को कभी भी सफल नहीं होने देना है।
दोस्तों, PM modi के इस बयान के आखिरकार मायने क्या हैं? आखिरकार वो कौन सा वोट बैंक है जो देश से प्यार नहीं करता, जो भारत से प्यार नहीं करता, जो कांग्रेस का वोट बैंक है? PM modi आखिरकार कहना क्या चाहते हैं? कहा जाता है कि छप्पन इंच का सीना है, तो इस तरह की घटिया बयानबाजी की बजाय साफ शब्दों में ही बोल देते। आपसे उम्मीद की जाती है चुनाव में ऐसी राजनीति की modi जी, तो आपको साफ शब्दों में ही बोल देना चाहिए था कि आखिरकार वो कौन सा वोट बैंक है जिसको आप देशभक्त नहीं मानते और आप कहते कि भारत से प्यार करने वालों को नहीं बटना है, यानी कांग्रेस को जो वोट देता है, दूसरे दलों को जो वोट देता है, क्या वो भारत से प्यार नहीं करता? दोस्तों, बीजेपी को वोट देने वाले भी देशभक्त लोग हैं, कांग्रेस को वोट देने वाले भी देशभक्त लोग हैं, तमाम पार्टियों को वोट देने वाले देशभक्त लोग हैं। जो भी भारत के वोट के अधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं वो देशभक्त लोग हैं। उन्हें भारत के संविधान ने वोट देने का अधिकार दिया है और देशभक्ति दिखाते हुए लोग वोट करते हैं। और PM modi यहां पर कहते हैं कि भारत को प्यार करने वाले लोगों को बंटना नहीं है, कांग्रेस का तो अपना एक वोट बैंक है। तो इस बयान के आखिरकार मायने क्या हैं? दोस्तों, वो मायने मैं खुलकर समझा भी सकता हूं, लेकिन हो सकता है वो समझाने पर मेरे खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो जाए कि PM modi पर ऐसे आरोप लगाए जा रहे हैं, जबकि PM modi ने साफ शब्दों में नहीं बोला। लेकिन PM modi काफी कुछ बोल गए जो देश के प्रधानमंत्री को नहीं बोलना चाहिए। PM modi काफी कुछ बोल गए जिन्हें सुनकर बीजेपी के ही कुछ नेताओं को शर्म आनी चाहिए कि आपको भी क्या बोला जा रहा है। PM modi प्रधानमंत्री होकर क्या आप ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हैं? दोस्तों, जैसे जैसे चुनाव मुश्किल होता है, PM modi ने एक बार फिर प्रमाणित किया है कि उनका भाषा का स्तर उतना ही गिरता चला जाता है। आज वोट बैंक के आधार पर देशभक्ति का सर्टिफिकेट बांट रहे हैं देश के प्रधानमंत्री। आप PM modi की ऐसी भाषा को लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। क्या हार देखकर PM modi इस तरह की भाषा का इस्तेमाल हरियाणा चुनाव में कर रहे हैं और क्या बार-बार इस तरह के पैतरे चुनाव में काम आते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।